हर इंसान यही चाहता है कि वो फाइनेंशियली स्टेबल हो जाए और उसका अपना बिजनेस हो, उसको कोई भी जॉब ना करनी पड़े और घर बैठे वो पैसे कमा सके। अगर आप भी यही चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि इसमें मैं आपको पूरा एक प्रोसेस बताने वाला हूँ जिससे आप घर बैठे online डॉलर्स में अर्निंग्स कर सकते हो। मैं ऑलरेडी बहुत से फ्रीलांसर्स की हेल्प कर चुका हूँ, मगर फॉर सम न्यू फ्रीलांसर्स आज की वीडियो में हम fiverr बेसिक्स पे बात करेंगे कि आप कैसे fiverr से पैसे कमा सकते हो। हम देखेंगे कि freelancing क्या है, fiverr क्या है और कैसे काम करता है, आप fiverr पे काम करना कैसे स्टार्ट कर सकते हो, fiverr पे गिग क्या होती है, फर्स्ट ऑर्डर आपको कैसे मिलेगा, seo क्या है, fiverr पे आप कैसे ग्रो कर सकते हो और अल्टीमेटली कैसे ऑर्डर्स कंप्लीट करके आप अर्निंग कर सकते हो। इवन कि आपको freelancing और fiverr के बारे में कुछ भी नहीं पता तो इस वीडियो से आप बेसिक से एडवांस की तरफ मूव करने वाले हो। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि freelancing है क्या। freelancing में आप किसी के भी एम्प्लॉय नहीं होते हो और ना ही आपको कहीं जाना पड़ता है। आप घर बैठे इंडिपेंडेंटली काम करते हो। कोई भी क्लाइंट आपको कुछ टास्क देता है और आप अपने स्किल से वो पूरा करते हो और इन दी एंड आपको उस काम की पेमेंट मिल जाती है। आपको इसमें कुछ भी इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती। आप freelancing में जस्ट अपने स्किल्स को सेल करते हो। अभी आपको समझ तो आ गई होगी कि freelancing क्या है, बट क्लाइंट्स मिलेंगे कैसे। तो यहाँ आता है आपके लिए Fiverr. Fiverr one of the best international freelancing platform है जो कि ट्रेंडिंग भी है और सिक्योर भी। Fiverr पे दो तरह के यूजर्स होते हैं। नंबर वन, fiverr sellers, जिनके पास कुछ स्किल्स होते हैं और वो स्पेसिफिक प्राइसिंग पे अपनी सर्विसेज को ऑफर करते हैं। नंबर टू, fiverr buyers, जो उन सेलर्स की सर्विसेज को परचेज करते हैं और काम कंप्लीट करवाने के बाद सेलर को पेमेंट करते हैं। ओवरऑल देखें तो fiverr एक डिजिटल मार्केट है जो कि बायर्स और सेलर्स को आपस में कनेक्ट करता है और इस पे दुनिया भर से मिलियंस की अमाउंट में बायर्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पे मल्टीपल सेलर्स को ऑर्डर देकर अपना काम करवाते हैं और सेलर्स वो काम करके अर्निंग करते हैं। इस तरह fiverr आपको उन मिलियन बायर्स तक पहुंचने और उनसे ऑर्डर्स लेने की एक्सेस देता है और उसके बदले में वो अपना कुछ कमीशन लेते हैं। अब देखते हैं कि fiverr कैसे काम करता है और इन दी एंड आपको कैसे पैसे मिलते हैं। Fiverr पे सेलर्स अपनी सर्विसेज का एक एड बनाते हैं जिसको गिग कहा जाता है। उस गिग में वो सब कुछ एक्सप्लेन करते हैं कि वो एग्जैक्टली क्या ऑफर कर रहे हैं और उस सर्विस के वो कितने पैसे चार्ज करेंगे। जब भी कोई बायर उस सर्विस को सर्च करेगा तो आपकी गिग और बाकी बहुत से सेलर्स की गिग्स उसको सर्च रिजल्ट्स में शो होगी और उन सब गिग्स में से अगर वो आपकी गिग पे क्लिक करता है तो वो आपकी सर्विस के बारे में पढ़ सकता है कि आप क्या ऑफर कर रहे हो, आपकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, कब और कौन सी फाइल्स आप डिलीवर करोगे और प्राइस क्या होगी। ये सब देखने के बाद अगर वो इंटरेस्टेड हुआ तो वो आपको डायरेक्टली ऑर्डर दे देगा। जब बायर ऑर्डर प्लेस करता है तो साथ में वो रिक्वायरमेंट्स को भी सबमिट करता है, जिनसे आपको पता चलता है कि उस बायर को एग्जैक्टली क्या चाहिए। Fiverr के डैशबोर्ड पे सेलर को वो ऑर्डर शो होना शुरू हो जाता है, जिस पे क्लिक करके वो ऑर्डर पेज ओपन कर सकता है। ऑर्डर पेज में यहाँ आपको डिलीवरी टाइम शो होता है और यहाँ आप बायर के साथ कम्युनिकेट भी कर सकते हो। इसके अलावा ऑर्डर पेज पे सेलर को कुछ टैब्स शो होते हैं और यहाँ से सेलर ऑर्डर की रिक्वायरमेंट्स को देख सकता है। बायर से सब रिक्वायरमेंट्स लेने के बाद सेलर उस ऑर्डर पे काम स्टार्ट करता है और जब सब कुछ कंप्लीट हो जाता है तो seller in the end final files को डिलीवर करता है। डिलीवरी के बाद बायर के पास दो ऑप्शंस होते हैं, चाहे वो डिलीवरी को एक्सेप्ट कर ले या फिर रिवीजन्स का बोले। यहाँ रिवीजन्स का मतलब ये है कि अगर बायर को कुछ भी चेंजेस चाहिए होंगे तो वो रिक्वेस्ट कर सकता है और सेलर वो चेंजेस करके अगेन डिलीवर करेगा। और जब बायर डिलीवरी एक्सेप्ट कर लेगा तो ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही ऑर्डर कंप्लीट होता है तो बायर और सेलर एक दूसरे को रिव्यू दे सकते हैं कि उनको एक दूसरे के साथ काम करके कैसा लगा। रिव्यूज वगैरह कंप्लीट करने के बाद fiverr ऑर्डर पेमेंट का 20% कमीशन रखता है और बाकी पेमेंट सेलर के अकाउंट में रिलीज कर देता है। और इस तरह वो पेमेंट आप अपने अकाउंट्स में विड्रॉ करवा सकते हो और अल्टीमेटली आप fiverr से पैसे कमा सकते हो। अब आप fiverr से पैसे कमाना स्टार्ट कैसे कर सकते हो, उसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक सेलर अकाउंट जो कि आप फ्री में क्रिएट कर सकते हो। लेकिन उससे भी पहले आपको अपने स्किल्स पे जरूर काम करना चाहिए, क्योंकि अगर आपको काम करना आएगा तभी तो आप fiverr पे अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। अच्छा, तो fiverr पे सेलर account create करने के लिए आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने step by step account बनाना सिखाया है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि fiverr पे सेलर्स अपनी गिग्स बनाते हैं जिन पे बायर्स ऑर्डर कर सकते हैं। इसीलिए अकाउंट बनाने के बाद अब आप बनाएंगे एक गिग जिस पे आप अपनी सर्विस के बारे में सब कुछ एक्सप्लेन करेंगे। अगर आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन आता है कि ये सब कर भी लें तो fiverr पे फर्स्ट ऑर्डर कैसे मिलेगा, क्योंकि आए दिन बहुत से लोग fiverr join कर रहे हैं तो इसलिए इस पे कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा है। मगर आप इस कंपटीशन से ऊपर आ सकते हो with high quality service and SEO। SEO या फिर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन वो प्रोसेस है जिससे आप अपनी गिग को ज्यादा बायर्स तक पहुंचा सकते हो, क्योंकि जितने ज्यादा बायर्स आपकी सर्विसेज को देखेंगे उतने ही ज्यादा चांसेस रहेंगे कि उनमें से कोई बायर आपको ऑर्डर भी दे। fiverr पे एक स्पेसिफिक स्किल या फिर सर्विस पे थाउजेंड्स ऑफ गिग्स हो सकती हैं और इसीलिए सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है जिससे आपकी गिग उन थाउजेंड्स ऑफ गिग्स के भी ऊपर दिखे और आपको ऑर्डर्स मिलने के चांसेस भी इंक्रीज हो। fiverr पे gig create करते वक्त मल्टीपल चीजों का ध्यान रखना पड़ता है और seo ऑप्टिमाइज्ड गिग बनाना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि वो एक गिग आपको थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स कमाने में हेल्प कर सकती है। और उसके लिए आप मेरी ये सीरीज देख सकते हैं जिससे आपको सब डिटेल्स पता चल जाएंगी कि कैसे हम एक seo ऑप्टिमाइज्ड गिग बना सकते हैं। इसके अलावा आप अपने लोकल क्लाइंट्स या फिर कोई भी ऐसा बंदा जिसको आपकी सर्विस चाहिए हो उसको fiverr पे ला सकते हो और उनसे वहां ऑर्डर्स ले सकते हो और इस तरह आप अपने fiverr freelancing करियर का स्टार्ट कर सकते हो। जैसे ही आपको कुछ ऑर्डर्स और 5 स्टार रिव्यूज मिलना स्टार्ट होंगे तो fiverr आपकी गिग को फर्दर बायर्स तक प्रमोट करेगा और मजीद ऑर्डर्स आने के चांसेस भी इंक्रीज होंगे। अगर आपको ऑर्डर्स मिलना स्टार्ट हो गए हैं तो अब आप अपने अकाउंट को फर्दर ग्रो कैसे कर सकते हो, उसके लिए आप देखते हैं fiverr लेवल्स। fiverr पे नॉर्मली आपको 4 डिफरेंट लेवल्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि new seller, level 1, level 2 and top rated, each with different criteria, benefits and promotions. जैसे जैसे आपका सेलर लेवल इंक्रीज होता है वैसे ही आपको ज्यादा प्रमोशन मिलती है, जिससे ऑर्डर्स मिलने के चांसेस भी इंक्रीज होते हैं। इसके अलावा fiverr पे कुछ बैजेस भी होते हैं, जैसे कि Fiverr's choice, rising talent and Fiverr pro. ये बैजेस आपको मैनुअली fiverr की तरफ से दिए जाते हैं बेस्ड ऑन योर परफॉर्मेंस। आपको जस्ट अपनी सर्विस क्वालिटी और बाकी सब चीजों में कंसिस्टेंट रहना पड़ता है और यही चीज fiverr पे आपको सक्सेसफुल बनने में हेल्प करती है। इस सब के बाद fiverr स्टार्ट करने से पहले आपको ये भी जानना पड़ेगा कि बहुत से की मैट्रिक्स और रूल्स हैं जिनको आपको फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप फॉलो नहीं करोगे तो आपके अकाउंट पे इश्यूज आ सकते हैं। अगर आप fiverr के इश्यूज और उनकी मैट्रिक्स के बारे में डीपली जानना चाहते हैं तो आप मेरी fiverr मास्टरी सीरीज को पूरा देखें और उससे आपको fiverr की एक एक चीज का इन डेप्थ पता चल जाएगा। इन दी एंड मैं आपको यहाँ पे यही बताऊंगा कि आप जब भी fiverr स्टार्ट करो तो पहले अपने स्किल्स को पूरी तरह मास्टर कर लो और पूरी तरह स्किल्स सीखने के बाद ही यहाँ पे गिग बनाएं। fiverr पे बहुत से ऐसे सेलर्स भी हैं जिनके कोई भी इतने खास स्किल्स नहीं होते हैं और इसीलिए उनको ना तो ऑर्डर्स मिलते हैं और ना ही उनकी कोई प्रोग्रेस होती है। अगर आपके स्किल्स और सर्विस क्वालिटी बहुत ही अच्छी है तब भी आपको यहाँ पे पेशेंस रखना पड़ेगा और आपको वेट करना पड़ेगा कि fiverr आपको प्रमोट करेगा और आपको ऑर्डर्स आने के चांसेस इंक्रीज होंगे। ऐसा नहीं है कि अगर आप आज अकाउंट बनाओगे तो कल को आपको ऑर्डर्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। आपको पेशेंस रखना पड़ता है, कुछ टाइम लग सकता है, लेकिन जब आपको ऑर्डर्स आना स्टार्ट होंगे तो तब आपका अकाउंट प्रमोट होगा और फिर फर्दर ऑर्डर्स आने के चांसेस इंक्रीज होते हैं। आई होप आपको इस वीडियो से पूरी तरह समझ आ गया होगा कि आप fiverr से कैसे पैसे कमा सकते हो और कैसे स्टार्ट करके खुद का बिजनेस बना सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ऑन कर लें ताकि आपको नेक्स्ट आने वाली वीडियोस भी मिलती रहें। और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन या फिर कंफ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें और इंशाल्लाह मैं आपको जरूर आंसर करूंगा। इसके अलावा आप मेरी व्हाट्सएप कम्युनिटी भी ज्वाइन कर सकते हैं जहां आपको आपके हर क्वेश्चन का इमीडिएट रिस्पॉन्स मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।